इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद साहब को सबसे ज्यादा किसने परेशान किया? मोहम्मद साहब को सबसे ज्यादा परेशान यहूदियों ने किया। जो काम विदेश में मोहम्मद साहब के साथ यहूदियों ने किया, वही काम भारत में SC, ST, OBC और इनसे धर्म परिवर्तित मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन और लिंगायत इन मजलूमों के साथ ब्राह्मणों ने किया और आज भी कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहूदी और ब्राह्मण दोनों जालिम है और दोनों का DNA एक ही है। दूसरी बात, जिन लोगों ने मोहम्मद साहब को नहीं बख्शा, क्या वे लोग भारत में मुसलमानों को बख्श देंगे? नहीं। यह मुसलमानों का केवल भ्रम है। जो जगे हुए होते हैं उनका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसलिए मैं लोगों को जगाने का काम कर रहा हूं। यह बात बहुजन क्रान्ति मोर्चा के राष्ट्रीय संयोजक वामन मेश्राम ने हरियाणा के गुरुग्राम यानी पहले के गुड़गांव जिले में ईवीएम का भंडाफोड़ राष्ट्रव्यापी परिवर्तन यात्रा को संबोधित करते हुए कही। इस मौके पर चौधरी विकास पटेल, मनोज कुमार और निशा मेश्राम सहित कई मान्यवर मंच पर मौजूद थे। वामन मेश्राम ने चुनाव आयोग और केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि 2019 में हुए लोकसभा चुनाव को खत्म करके बैलेट पेपर के माध्यम से पुनः चुनाव होना चाहिए, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव में ईवीएम में भारी घोटाला करके बीजेपी ने केंद्र की सत्ता पर कब्जा किया है। आगे वामन मेश्राम ने मुस्लिमों की भूमिका पर अपनी नाराजगी व्यक्त करते हुए कहा कि मुसलमान विगत कई सालों से चुनाव में कांग्रेस का समर्थन करते हैं। अल्लाह का आदेश उन लोगों की मदद करने के लिए है जो पीड़ित है, लेकिन मुसलमान नहीं मान रहे हैं। कांग्रेस में डाले गए 12 करोड़ वोटों में से 9 करोड़ मुस्लिम वोट है। क्या भीड़ द्वारा लिंचिंग के समय कांग्रेस आपके बचाव में आती है? 15 अगस्त 1947 तक मुस्लिमों की शासन प्रशासन में 33% हिस्सेदारी थी। 15 अगस्त के बाद मुसलमान अत्याचार के शिकार हो गए और 5% मुसलमान आज प्रशासन में नहीं है। यानी आज देश में मुसलमानों की हालत SC ST से भी बदतर हो गई है। मुस्लिमों के इस हालात के लिए पहले नंबर पर कांग्रेस जिम्मेदार है और दूसरे नंबर पर बीजेपी। इसलिए कांग्रेस बीजेपी के हर षड्यंत्र को हम उजागर कर रहे हैं ताकि मुस्लिमों के सभी समस्याओं का समाधान हो सके। बता दें कि ईवीएम भंडाफोड़ परिवर्तन यात्रा 26 जुलाई को देश की राजधानी दिल्ली में आने वाली है।